नमस्कार दोस्तों, 22 सितंबर 2021 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। आज काफी सारी इंपॉर्टेंट न्यूज है, लगभग 10-11 इंपॉर्टेंट न्यूज है आज। देखते हैं कौन-कौन सी न्यूज हम लोग डिस्कस करेंगे। पहली न्यूज है national conference on agriculture for rabi campaign 2021। ये जो नेशनल कॉन्फ्रेंस कंडक्ट करवाई गई है ना, ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू कंडक्ट करवाई है। इसको हेड कौन कर रहे थे? Union agriculture minister Shri Narendra Singh Tomar साहब। इस कॉन्फ्रेंस के दौरान एग्रीकल्चर मिनिस्टर साहब ने क्या बोला? तो तोमर जी ने बोला कि central government is fully committed to supporting the states to increase production and productivity and to face challenges posed by climate change and rainfed agriculture. ये तो आपको बोल बच्चन टाइप का डायलॉग नजर आएगा। स्पेसिफिक पॉइंट्स को समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे मिनिस्टर साहब स्टेट्स को अर्ज कर रहे हैं कि आप वाटर को, इलेक्ट्रिसिटी को और फर्टिलाइजर्स को जुडिशियली इस्तेमाल करिए, फ्री में इन सब चीजों को मत बांटिए। फार्मर्स को बोलिए कि एफिशिएंसी के हिसाब से चीजों को इस्तेमाल करें, ना कि इस हिसाब से इस्तेमाल करें कि ज्यादा सब्सिडी मिल रही है तो उड़ाते रहो। ठीक है। फिर भाई नैनो यूरिया को इस्तेमाल करने की बात की गई है, जो कि थोड़ी कम कॉस्टली होती है। नैनो यूरिया के बारे में कंसेप्ट मैं आपको पहले बता चुका हूं। एक्चुअली यूरिया का ही ये फॉर्म है नैनो यूरिया। इसको डेवलप किसने किया है? तो इफ्को ने इसको डेवलप किया है। इफ्को आप जानते हैं ना, फुल फॉर्म क्या है इफ्को का? इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर कोऑपरेटिव। तो अगर आप इफ्को के एक बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर है, इफ्को का nano biotechnology research centre Kalol Gujarat, वहां पे आपका ये नैनो यूरिया डेवलप किया गया था। लिक्विड फॉर्म में अवेलेबल होता है ये नैनो यूरिया और प्रोप्राइटरी पेटेंटेड टेक्नोलॉजी है। मतलब इस प्रकार का नैनो यूरिया केवल इफ्को ही बना सकता है, क्योंकि इसने इसको अभी के लिए पेटेंट कर रखा है। ठीक है भाई, नैनो यूरिया के बहुत सारे और भी बेनिफिट्स हैं, पहले बात की, हल्का फुल्का आइडिया आपको दे दिया। फिर भाई लैंड फर्टिलिटी के लिए स्टेप्स ले राज्य की सरकार ने। मिनिस्टर ने यह भी बोला है कि जो कृषि विज्ञान केंद्र है केवीके, ये फार्मर्स तक पहुंचे और उन फार्मर्स को गवर्नमेंट की अलग-अलग स्कीम्स के बारे में बताएं। फिर इस कॉन्फ्रेंस का एक और टारगेट था to review and assess the crop performance during the preceding crop season and fix crop wise targets for rabi season. तो राबी सीजन के लिए क्रॉप वाइज टारगेट्स को फिक्स करना, पिछले क्रॉप सीजन में कितनी प्रोग्रेस हुई है, कैसी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन हुई है, इसको देखना, राज्य सरकारों के साथ कंसल्टेशन करना, क्रिटिकल इनपुट्स की कमी ना हो फार्मर्स के बाद, इस बात को इंश्योर करना, इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज के अडॉप्शन को फैसिलिटेट करना, प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना, बोल बच्चन टाइप। खरीफ सीजन 2021-22 के दौरान 10.9 लाख सीड मिनी पैकेट्स बांटे गए थे अरहर के, उड़द के और मूंग के। ठीक है, अभी राबी की बात की जाए 2021-20 तो record number of seed mini kits of lentil बांटे गए 2.06 लाख। ऑयल सीड्स के केस में 2.14 lakh seed mini kits soybean, groundnut और सेसासम बांटे गए थे खरीफ 2021-22 के दौरान। और आठ दशमलव सड़सठ lakh, eight point six seven lakh seed mini kits mustard, groundnut, linseed और सैफ्लावर के एलोकेट किए गए राबी 2021-22 के लिए। ये सीड किट्स फार्मर को प्रोवाइड किए जाएंगे। इन सीड किट्स में हाई क्वालिटी सीड्स होंगी जिसको सो करके क्रॉप्स का प्रोडक्शन करेंगे फार्मर्स।
फिर रिसेंटली ऑयल पाम मिशन को भी लॉन्च किया गया है, जिसके चलते additional 6.5 lakh hectares oil palm cultivation के अंदर आएगा। Andhra Pradesh, Telangana, Karnataka, Tamil Nadu, Orissa, Gujarat, Chhattisgarh, north eastern states और अंडमान एंड निकोबार में। तो ये सब बातें यहाँ पे आपको बताई जा रही हैं। ओवरऑल ऑयल कल्टीवेशन के अंदर 2029-30 तक सोलह दशमलव इकहत्तर लाख हेक्टेयर्स आएगा। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस चैनल को शेयर नहीं किया, इस वीडियो को शेयर नहीं किया, कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया तो, हो सके तो ज्वाइन बटन दबाइए दोस्तों, that is specifically very helpful. Please click the join button if possible for you. Instagram पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक नीचे दे रखा है। General studies paper two issues related to health में ये पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं union health minister releases third state food safety index. तो भैया हमारे union minister for health and family welfare Shri Mansukh Mandaviya साहब ने रिलीज किया है food safety and standard authority of India का third state food safety index. तो सबसे पहले तो एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये याद रखिएगा कि जो state food safety index launch किया जाता है, रिलीज किया जाता है, फसाई के द्वारा रिलीज किया जाता है। Got it? Food safety and standard authority of India के द्वारा। अब ये particular state food safety index करता क्या है? It measures the performance of state across five parameters of food security. यहां पे जो यूनियन मिनिस्टर हैं हमारे हेल्थ और फैमिली वेलफेयर के, इस, इन्होंने फैसिलिटेट किया है नाइन लीडिंग स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को, और उनकी रैंक की गई है 2020-21 के लिए। मतलब जिन स्टेट्स ने भी ओवरऑल फूड सेफ्टी के रिस्पेक्ट में अच्छा काम किया है, ये पांच पैरामीटर्स ऑफ फूड सेफ्टी को इंप्लीमेंट करने की कोशिश की है, उनको यहाँ पे फैसिलिटेट किया गया। बड़े स्टेट्स में Gujarat is the top ranking state, जिसके बाद केरला और तमिलनाडु आते हैं। छोटे स्टेट्स में गोवा नंबर वन पे आता है, उसके बाद मेघालय और मणिपुर आते हैं। यूनियन टेरिटरीज में नंबर वन पे आता है जम्मू एंड कश्मीर, दूसरे पे अंडमान निकोबार और तीसरे पे न्यू दिल्ली। मतलब टॉप थ्री रैंक्स की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं। फिर यहाँ पे हमारे हेल्थ मिनिस्टर साहब ने 19 मोबाइल फूड टेस्टिंग वैन्स को भी लॉन्च किया। इनको आप बोलते हो food safety on wheels. Actually में ये जो फूड सेफ्टी इकोसिस्टम है हमारे देश का, इसको प्रोएक्टिवली मेंटेन करने के लिए क्या किया जाएगा कि ये फूड सेफ्टी वैन्स डिप्लॉय कर दी जाएंगी। अब ये फूड सेफ्टी वैन्स पूरे देश में घूमेंगी। अभी के लिए टोटल 109 ऐसी फूड सिक्योरिटी वैन्स हो गई। पहले 90 थी, 19 और लॉन्च कर दी गई तो 109 हो गई। ये फूड सेफ्टी वैन जगह जगह पे घूमेंगी और जहां जहां पे भी रेस्टोरेंट या फिर फूड प्रोवाइडर्स खाना वगैरह दे रहे हैं उनको टेस्ट कर सकती हैं ये ओवरऑल एक्सटेम्पोर बेसिस पे, ये देखने के लिए कि हाँ भाई जो खाना दिया जा रहा है वो अच्छी क्वालिटी का है कि नहीं है। तो इस मोबाइल फूड टेस्टिंग लेबोरेटरी से फंक्शनरीज को मदद मिलेगी ताकि स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में फूड की क्वालिटी को लेकर आउटरीच और सर्वेलेंस एक्टिविटीज बढ़ाई जा सके। एक्चुअली में फूड अलग-अलग जगहों में किस क्वालिटी का है, अच्छा है, बुरा है, ये सब चीजों को आइडेंटिफाई किया जा सके। तो this particular कह सकते हैं कि आप mobile testing van will be utilized as an effective tool for training and awareness generation activities among citizens. ठीक है भाई। फिर यहाँ पे और भी बहुत सी चीजें हुई हैं। मिनिस्टर साहब ने पैन इंडिया जो सर्वे था आपका for identifying the presence of industrially produced trans fatty acid content in selected foods, इसके रिजल्ट्स को भी यहाँ पे रिलीज किया है। फिर यहाँ पे मंडविया साहब ने बहुत सारे इनोवेटिव इनिशिएटिव्स लॉन्च किए फसाई के द्वारा, जिसमें ईट राइट रिसर्च अवार्ड आता है, ग्रांट्स आती हैं to encourage and recognise high quality research in the area of food safety and nutrition. फिर एक लोगो भी लॉन्च किया गया है वीगन फूड्स के लिए, ताकि वीगन फूड्स को इजीली आइडेंटिफाई किया जा सके। वीगन फूड जानते हैं ना, जो मांस वगैरह नहीं खाते हैं, मिल्क प्रोडक्ट्स नहीं लेते हैं, मतलब एनिमल से रिलेटेड अगर आप कोई भी प्रोडक्ट नहीं लेते हो तो आप अपने आप को वीगन बोलोगे। इंडिया में वेजिटेरियन का कंसेप्ट होता है, तो इंडिया में लोग वेजिटेरियन होते हैं, नॉन वेज नहीं खाते हैं बट दूध दही खाते हैं। लेकिन अगर आप फॉरेन में जाओगे तो फॉरेन में वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन का कंसेप्ट नहीं होता, वहाँ वीगन का कंसेप्ट होता है। मतलब या तो आप एनिमल प्रोडक्ट्स लेते हो या फिर आप एनिमल प्रोडक्ट्स नहीं लेते हो। अगर आप एनिमल प्रोडक्ट्स नहीं लेते हो तो आप वीगन हो गए, तो उसमें मांस और दूध दही घी ये सब कुछ आ जाता है। ठीक है भाई। फिर आगे बात की जाए तो as a part of ongoing efforts to engage industry on the issue of plastic and food packaging, 24 food businesses signed a pledge of becoming plastic waste neutral. तो 24 फूड बिजनेसेस ने यहाँ पे प्लेज दी है कि हम प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल हो जाएंगे, हम कलेक्ट करेंगे, प्रोसेस करेंगे और रिसाइकिल करेंगे 100% पोस्ट कंज्यूमर प्लास्टिक वेस्ट जितना भी ये प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ये जनरल स्टडीज पेपर 2 के रिस्पेक्ट से ये पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं, union minister of steel launches dashboard 2.0 of ministry of steel. देखिए, union steel minister Shri Ramchandra Prasad Singh ने लॉन्च किया है dashboard 2.0 of ministry steel. इसको डेवलप किसने किया है? एनआईसीएसआई ने किया है। अब आप बोलोगे सर ये एनआईसीएसआई क्या है, ये तो आपने बड़ी नई चीज बता दी। <laughs> तो ये कुछ नहीं है, ये है national informatics centre services Inc. National informatics centre ज्यादातर जो गवर्नमेंट वेबसाइट्स बनाने वगैरह का काम है इसके पास ही है। तो ये जो dashboard 2.0 लॉन्च किया गया मिनिस्ट्री ऑफ स्टील का, इसको भी नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर्स ने बनाया है। इसको लॉन्च कर दिया गया है हमारे यूनियन स्टील मिनिस्टर के द्वारा। ये डैशबोर्ड एक इंटरैक्टिव और डायनामिक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होगा जो कि परफॉर्मेंस को कैप्चर करेगा अलग-अलग पैरामीटर्स पे। तो स्टील सेक्टर में स्टील कैपेसिटी यूटिलाइजेशन कितनी हुई, कितना स्टील का प्रोडक्शन हुआ, कितना कंजम्पशन हुआ, उसके दाम क्या है, स्टील में लगने वाले रॉ मटेरियल्स का प्रोडक्शन इंडिया में कितना हो रहा है, कितना हमारे पास स्टील का स्टॉक है, कितना उस स्टील को इस्तेमाल करके हम रेल का प्रोडक्शन कर रहे हैं, ट्रेड में कितना वो इस्तेमाल हो रहा है। और ये जो डाटा है वो पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर वाइज दोनों तरीके से कंपाइल किया जाएगा। मतलब प्राइवेट सेक्टर कितना प्रोडक्शन कर रहा है, कंजम्पशन कर रहा है, और पब्लिक सेक्टर मतलब सरकारी ओन्ड कंपनीज कितना प्रोडक्शन कर रहे हैं, कंजम्पशन कर रहे हैं। फिर crude steel, finished steel, pig iron, sponge iron, हर कैटेगरी में ये डाटा कंपाइल किया जाएगा। मंथली ट्रेंड्स को यहाँ पे आइडेंटिफाई किया जाएगा। एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की मंथली एनालिटिकल रिपोर्ट्स को देखा जाएगा। टॉप 10 और टॉप बॉट, मतलब टॉप 10 और बॉटम 10 इंपोर्टिंग और एक्सपोर्टिंग कंट्रीज को यहाँ पे आइडेंटिफाई किया जाएगा। तो ये सब चीजें यहाँ पे इस पर्टिकुलर पोर्टल में आएंगी।
आगे बात करते हैं प्रोजेक्ट Fulwari अंडर आजादी का अमृत महोत्सव। तो अगर आप मध्य प्रदेश साइड सिंगरौली साइड जिले में जाते हैं, ओके, तो वहां पे निगाही करके भी एक जगह है आसपास, मैं एक्चुअली मैं गया हूं इसलिए जानता हूं। तो नॉर्दर्न कोल फील्ड्स लिमिटेड नाम की एक Singrauli based coal India arm है मिनिस्ट्री ऑफ कोल के अंदर। इसने क्या किया है कि 75 Fulwari सेंटर्स स्टार्ट करने की बात की गई है, की है मतलब सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट ऑफ मध्य प्रदेश में। अब आप समझ सकते हो दोस्तों नॉर्दर्न कोल फील्ड्स क्या करेगा, ये कोल का प्रोडक्शन करेगा। सिंगरौली बेस्ड कोल इंडिया की आर्म है, कोल का प्रोडक्शन करती है। अब माइनिंग वगैरह में इन्वॉल्व है यहाँ पे नॉर्दर्न कोल फील्ड्स, तो वहां पे डेवलपमेंट में जो आसपास के लोग हैं उनकी हालत खराब होती है। भाई जहां कोयले की खदान होती है, कोयले की खदान का मालिक वहां नहीं होता, वो कहीं और बैठा होता है, यूरोप में किसी कंट्री एंट्री मजा कर रहा होता है। हालांकि ये जो नॉर्दर्न कोल फील्ड्स है, आप कह सकते हो कि चलो सरकारी कंपनी है। अभी इसके अंदर 75 Fulwari सेंटर बनाए जा रहे हैं। अभी के लिए 25 सेंटर ऑलरेडी काम कर रहे हैं, जिसमें टोटल 220 बच्चे हैं। ये बच्चों की उम्र 6 महीने से 3 साल की है और इनको एलोकेट किया है एनसीएल ने 128 लाख रुपए, मतलब लगभग 1 करोड़ 28 लाख रुपए अंडर कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो ये सब क्यों किया जा रहा है Fulwari सेंटर, समझिए बात को। बात यह है कि हर कंपनी सस्टेनेबल बिजनेस प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करे, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। अब जिस इलाके में माइनिंग करती है नॉर्दर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड, इसकी एक्टिविटीज की वजह से डेवलपमेंट रुकता है, वहां के लोगों के पास इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी कम होती है। तो अपने प्रॉफिट में से पैसा खत्म करके नॉर्दर्न कोल फील्ड्स क्या करने की कोशिश कर रही है कि वहां के लोगों के पॉवर्टी को दूर करने की कोशिश कर रही है, उनकी हेल्थ को मेंटेन करने में, उनके वेलबींग को मेंटेन करने में और क्वालिटी एजुकेशन को मेंटेन करने में एक रोल प्ले कर रही है। हुआ यह था कि रिसेंटली एक नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे हुआ था एनएफएचएस 4, जिसने बताया था कि सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट नॉर्दर्न कोलफील्ड्स जहां पे ऑपरेट कर रही है वहां पे बहुत सारा माल न्यूट्रिशन है। तो इस माल न्यूट्रिशन को खत्म करने के लिए नॉर्दर्न कोलफील्ड ने एक एमओयू साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, जिसके बेसिस पे प्रोजेक्ट Fulwari को यहाँ पे लॉन्च किया गया। और इस प्रोजेक्ट Fulwari के अंदर बहुत सारे सेंटर्स बनाए जाएंगे और उन सेंटर्स में 6 महीने से 3 साल के बच्चों के डेवलपमेंट के लिए काम किया जाएगा। तो उनकी माल न्यूट्रिशन से रिलेटेड प्रॉब्लम, फिजिकल और मेंटल, मेंटल डेवलपमेंट से रिलेटेड प्रॉब्लम, आइडेंटिफाइड जो माल न्यूट्रिशन चिल्ड्रन है उनको स्पेशल अटेंशन दिया जाएगा, देखा जाएगा उनका वेट सही है कि नहीं है, उनकी मेंटल प्रोग्रेस हो कि नहीं रही है, उनका फिजिकल डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। फिर age appropriate soft toys, early child care education training modules, confidence building measures, इन बच्चों की कॉग्निटिव, फिजिकल, इमोशनल और सोशल डेवलपमेंट पे काम करना, ये सब कुछ यहाँ पे किया जा रहा है। And that is being done as a part of Azadi ka Amrit Mahotsav celebration. Okay, इस समय पे पूरा देश नेशनल न्यूट्रिशन मंथ मना रहा है 2021 का। तो ऐसे केसेस में नॉर्दर्न कोल फील्ड का ये जो इनिशिएटिव है ये खासा इंपॉर्टेंट हो जाता है। गॉट it भाई?
और आखिरी न्यूज, मतलब आखिरी न्यूज इस पीपीटी में अलग से और भी छह न्यूज़ हैं अभी। India warns UK of reciprocal steps over vaccine discrimination. देखिए, कोविशील्ड से इंडिया में ज्यादातर वैक्सीनेशन हुआ है। अभी इंडिया से जो लोग यूके के अंदर जाएँगे उनको एक्स अनवैक्सीनेटेड बोला है यूके के एडमिनिस्ट्रेशन ने। इसके ऊपर मैंने आज एक अलग से वीडियो भी बनाई है, लगभग दो बजे वो वीडियो आपको लाइव मिल जाएगी। ओके, मैंने उसको दो बजे के लिए शेड्यूल कर दिया, it will be live at two o'clock. तो वहां पे मैंने आपको बता रखा है कि किस प्रकार से ओवरऑल जो मतलब जो हमारे देश के लोग हैं जिन्होंने हमारे देश के अंदर वैक्सीन लिए उनकी एंट्री को ब्लॉक किया जा रहा है यूके के अंदर। ब्लॉक क्या किया जा रहा है, एक प्रकार का ये रेसिस्ट स्टेप है, ठीक है, कि हमारे द्वारा बनाई गई ये जो कोविशील्ड वैक्सीन है इससे अगर वैक्सीनेशन हुआ है तो भाई आपको यूके में एंट्री नहीं मिलेगी। जबकि खास बात यह है कि यूके की पेरेंट कंपनी ने इसकी टेक्नोलॉजी ईजाद की है और हमने यूके को ये वैक्सीन एक्सपोर्ट भी की है। डिटेल्ड एनालिसिस के लिए जो दो बजे वीडियो आएगी आप उसको देख लीजिएगा। अब चलते हैं अपने अगले आर्टिकल की तरफ। Ceasefire along LOC expected to hold. आपको पता है कि फरवरी 2021 से ये जो लाइन ऑफ कंट्रोल है इंडिया पाकिस्तान के बीच में, यहाँ पे कंपेरेटिवली शांति आ गई है, गन्स शांत हैं, शेलिंग कम हो रही है, ज्यादा बंदूकें वगैरह नहीं चल रही है। सीज फायर अभी के लिए टिका हुआ। सीज फायर का मतलब क्या होता है कि जहां पे आपकी लाइन ऑफ कंट्रोल है, जहां पे आपकी बाउंड्री है, वहां पे चीजें शांत है। इंडियन आर्मी अपनी तरफ घूम रही है, पाकिस्तानी आर्मी अपनी तरफ घूम रही है, इसको बोलते हो आप सीज फायर कि शांति है। लेकिन ओवरऑल ज्यादातर केसेस में शांति नहीं रहती है, सीज फायर वॉयलेशंस होते रहते हैं, शेलिंग वगैरह होती रहती है, बंदूकें चलती रहती हैं इधर उधर। तो यहाँ पे इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के एक लेफ्टिनेंट जनरल डीपी पांडे हैं, he is the general officer commanding GOC of the Srinagar based 15 corps. इन्होंने क्या बोला, there have been no increase in ceasefire violation CFP this year, there has been none, at least in the Kashmir valley there have been no indication of ceasefire violation. मतलब पाकिस्तान की तरफ से सीज फायर वायलेशंस नहीं हो रहे हैं। हाँ, लोकल रिक्रूटमेंट हो रहा है मिलिटेंट्स का, तो कश्मीर के अंदर कश्मीर के युवाओं को बरगला के उनको इंडियन सरकार के अगेंस्ट भड़काना, उनको इंडियन आर्मी के अगेंस्ट भड़काना और कश्मीर को फ्री कराने वाले कॉज में इन्वॉल्व कर लेना। अभी कश्मीर को फ्री कराने वाले कॉज में इन्वॉल्व हो गए तो इंडियन आर्मी की बंदूक की गोली से मरोगे, ये बात तो तय है, ठीक है। लेकिन फिर भी इस प्रकार की लोकल रिक्रूटमेंट एक्टिविटी चलती रहती है और कश्मीर में बहुत सारे यूथ्स हैं जो कि डाइग्रेस हो जाते हैं, ओवरऑल पढ़ाई लिखाई है नहीं, जॉब्स है नहीं, तो यही सब कामों में इन्वॉल्व हो गए, ठीक है, अल्लाह के नाम पे उनको उल्लू बना दिया। तो बात यहां पे यह है कि पहले क्या होता था कि पाकिस्तान के साइड से जो ये क्या नाम से मिलिटेंट्स होते थे वो इन्फिल्ट्रेट करते थे इंडिया की तरफ पे। अभी दो ऐसे इन्फिल्ट्रेशन अटेम्प्ट्स हुए हैं, एक तो बांदीपुर में हुआ है और रिसेंटली एक ऑपरेशन चल रहा है बारामुल्ला में। बारामुल्ला में ऐसा लगा इंडियन आर्मी को कि इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है तो वहां पे आर्मी की यूनिट्स डिप्लॉय कर दी गई। लेकिन बात यह कि पहले जब ये इन्फिल्ट्रेशन होता था ना तो पाकिस्तान की तरफ से गोलियां चलने लगती थी, शेलिंग होने लगती थी। पाकिस्तान की बिल्कुल सेट मोडस ऑपरेंडी है, यहाँ पे बॉर्डर है और कुछ जगहों पे बॉर्डर उतना इंटेंशनली मैन नहीं होता, तो जहां पे मैन नहीं होता वहां पे पाकिस्तान की साइड से इंडिया की तरफ लोग घुसने की कोशिश करते हैं।
और ध्यान डाइवर्ट करने के लिए पाकिस्तान की आर्मी गोली चलाने लगती है, शेलिंग होने लगती है, और उस समय पे काफी आसान हो जाता है उन मिलिटेंट्स के लिए इंडियन साइड पे घुसना। लेकिन अभी मिलिटेंट्स तो घुस रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से फायरिंग नहीं हो रही है। मतलब पाकिस्तान इस समय पे इंस्टिगेशन नहीं हो रहा। इस बार सीज फायर वॉल्यूशन थोड़े कम हो गए। इंडियन आर्मी ने बताया था कि 2020 में 4645 सीज फायर वॉल्यूशन हुए थे, 2019 में 3168, 2018 में 1628 सीज फायर वॉल्यूशन हुए थे। इस साल 592 सीज फायर वॉल्यूशन हुए। 25 फरवरी तक सीज फायर वॉल्यूशन बहुत ज्यादा थे, अब नहीं है। सीज फायर वॉल्यूशन का मतलब कि भाई शांति रखने को बोला गया, शांति नहीं रख रहे हो, लड़ाई कर रहे हो, लगातार गोलियाँ बंदूकें चल रही हैं। अब विंटर्स आने वाली है और ऐसा बोलना है कुछ एक्सपर्ट्स का कि ये सीज फायर अभी टिका रहेगा। हालाँकि हमारी आर्म्ड फोर्सेस बिल्कुल अलर्ट पे रहती हैं, ठीक है ना, उनकी अलर्टनेस पे कोई कमी नहीं होती। लेकिन आप कह सकते हो कि अगर इस साल के विंटर्स तक ओवरऑल सीज फायर वॉल्यूशन ज्यादा नहीं होते हैं तो this will be one of the quietest years along line of control. ठीक है, अब ये सब हो क्यों रहा है? देखिए, it is influenced by regional and global developments. बात यह है कि यूएस पुल आउट कर गया अफगानिस्तान से, तालिबान को लेकर पाकिस्तान बहुत हद तक प्री ऑक्यूपाइड है। Plus financial action task force में भी पाकिस्तान को ब्लैकलिस्ट करने की बात की जा रही है। तो इस समय पे पाकिस्तान के पास और बहुत सारे आप कह सकते हो ऐसे मुद्दे हैं जिस पर अर्जेंट अटेंशन की जरूरत है। तो ऐसे केसेस में इंडिया के साथ अगर ये सीज फायर वॉल्यूशन होते रहेंगे तो पाकिस्तान की मुसीबतें बढ़ सकती हैं। इसलिए पाकिस्तान ने अभी के लिए सीज फायर वॉल्यूशन बंद कर दिए हैं, लेकिन ये सिर्फ टेम्परेरी है। जैसे ही पाकिस्तान को थोड़ा रिलीफ मिलेगा, मान लो उनको ग्रे लिस्ट से हटा दिया जाता है, ओवरऑल तालिबान वाला मुद्दा उनके लिए कंपेरेटिवली सॉल्व हो जाता है, तो उसके बाद आप देखोगे कि फिर से सीज फायर वॉल्यूशन शुरू हो जाएँगे। और खास बात यह कि लोकल रिक्रूटमेंट चालू है कश्मीर यूथ्स का। 2019 में 119 कश्मीरी यूथ्स को टेररिस्ट एक्टिविटीज के लिए रिक्रूट किया गया, 2020 में 186 को, अभी जून एंड तक 79 लोगों को रिक्रूट किया गया। तो ये तो काम गड़बड़ है ना, कितने सारे टेररिस्ट रिक्रूट किए जा रहे हैं। लेकिन हमारी इंडियन आर्म फोर्सेज उनको उनकी जन्नत भी भेजने में लगी रहती है। तो भैया तुमको जन्नत जाना है तो देखो 2020 में 221 टेररिस्ट को मार दिया गया, 2019 में एक को मार दिया गया, 2018 में 215 को मार दिया गया। तो इंडियन आर्मी काम पे लगी हुई है, लेकिन जो जड़ है, जो सोर्स है, उसको एड्रेस करना बहुत जरूरी है और इसकी कोशिश हमारी सरकार कर रही है। नेक्स्ट है आर्टिकल आपका Kasturi Rangan to lead syllabus panel. देखिए ये न्यूज आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। एक्चुअली में नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क की यहाँ पे बात हो रही है। अभी 12 मेंबर की एक स्टीयरिंग कमेटी बनाई गई है जिसको 3 साल का टेन्योर दिया गया है फ्रेमवर्क को ड्राफ्ट करने के लिए। कौन से फ्रेमवर्क को ड्राफ्ट करने के लिए? नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क को ड्राफ्ट करने के लिए। असल में केंद्र सरकार ने जो 12 मेंबर की स्टीयरिंग कमेटी बनाई है, इसका हेड रखा है के कस्तूरी रंगन साहब को। के कस्तूरी रंगन साहब फॉर्मर इसरो चेयरमैन है, former Indian space research organisation के पहले चेयरमैन बन चुके हैं। अभी जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के लिए जो कमेटी बनी थी उसके चेयरमैन भी के कस्तूरी रंगन ही थे, और यहाँ पे जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क के लिए कमेटी बनी है उसके चेयरमैन भी के कस्तूरी रंगन साहब ही हैं।
अच्छा, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क क्या है? देखिए, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क बनाने को बोला गया था नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू। आपको पता है कि हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने एक रेवोल्यूशनरी तरीके से एजुकेशन के आर्किटेक्चर को, सिस्टम को इंडिया में अमेंड करने की कोशिश की है और उसके लिए एक नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क बनाने की बात की गई है, जिसमें जो नंबर ऑफ टेक्स्ट बुक्स हैं, सिलेबस है और जो टीचिंग प्रैक्टिसेस हैं वो स्कूलों में बदली जाएंगी। अभी ये स्कूलों में बदली जाएंगी तो बुक्स भी बदली जाएंगी। तो अभी के लिए जो एनसीईआरटी की बुक्स आप पढ़ते हो ना, वो बदल जाएंगी आने वाले 3 से 5 सालों में। ये थोड़ा मुझे भी टेंशन दे रहा है क्योंकि बहुत सारी एनसीईआरटीज मेरी बच्ची हैं। तो जैसे ही सतीश चंद्रा Medieval History खत्म होगी, मैं सबसे पहले एनसीईआरटी खत्म करूंगा ताकि कम से कम 3 से 4 साल तो बुक्स रेलेवेंट रहें, क्योंकि एनसीईआरटीज बनाने में काफी समय लगता है। तो थोड़ा सा ये न्यूज मेरे को भी वो दे रही है, मतलब चेंज होगी, वैसे बहुत रेवोल्यूशनरी चेंज नहीं होगी, अब स्टैटिक ज्योग्राफी के कंसेप्ट तो ना बदल जाएंगे, लेकिन हाँ बुक्स बदल जाएंगी। ओके, ऐसा ही एक फ्रेमवर्क 2005 में बना था। अब फाइनली यहाँ पे फिर से ये आ गया है national curriculum framework. National curriculum framework पे जब रिपोर्ट दे देंगे कि कस्तूरी रंगन साहब की 12 मेंबर की स्टीयरिंग कमेटी, तो उसके बाद फिर मैटर पहुंचेगा एनसीईआरटी के पास, national council for educational research and training के पास, और फिर वो एनसीईआरटी की बुक्स को थोड़ा बहुत अमेंड करेंगे। यहाँ पे 4 हेड्स के अंदर ये स्टीयरिंग कमेटी अपने रिकमेंडेशन देगी। एक तो स्कूल एजुकेशन का करिकुलम क्या होना चाहिए, टीचर एजुकेशन का करिकुलम क्या होना चाहिए, अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन का करिकुलम क्या होना चाहिए और एडल्ट एजुकेशन का करिकुलम क्या होना चाहिए। ये 4 अलग-अलग पॉइंट्स में यहाँ पे ओवरऑल रिकमेंडेशन दी जाएगी। प्लस यहाँ पे लिख रखा है कि ओवरऑल इसके मेंबर कौन-कौन होंगे, ये चाहिए तो आप पढ़ लीजिए। मेंबर मैं आपको क्या ही बताऊं, ये तो आप किसी भी न्यूज पोर्टल पे जाकर पढ़ सकते हो। न्यूज मैंने इंपॉर्टेंट जो थी वो आपको बता दी। नेक्स्ट अच्छी खबर वुमेन के लिए कि भैया एनडीएस में अब वुमेन की एंट्री होगी। मई 2022 में जो नोटिफिकेशन आएगा आपका एनडीए का, अगले साल जो 2022 में नोटिफिकेशन आएगा एनडीए का, उसमें वुमेन की एंट्री डायरेक्ट होगी। इस साल क्यों नहीं? तो इस साल इसलिए नहीं क्योंकि मिनिस्ट्री, डिफेंस मिनिस्ट्री का यह बोलना है कि भाई देखिए, अगर आप एनडीए के थ्रू वुमेन को इंडक्ट कर रहे हो तो आपको प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने पड़ेंगे। देखिए, अगर आप टेक्स्ट बुक सिलेबस की बात करो तो टेक्स्ट बुक सिलेबस तो चलो सेम है, जो मेन पढ़ते हैं वही वुमेन पढ़ सकते हैं, बट इंफ्रास्ट्रक्चर अलग, वुमेन टॉयलेट्स, वुमेन के लिए रहने के लिए अलग से जगह है, इस प्रकार की चीजों को रिविजिट करना पड़ेगा, किस प्रकार से उनकी फिजिकल ट्रेनिंग होगी, इन सब चीजों को देखना पड़ेगा। ओके, फिर other issues regarding capability of the NDA to absorb the intake, the desired cadre structure, downstream effect, envisaged requirement and employment of the respective defence services, इन सब चीजों को देखना पड़ेगा। फिर किस हद तक यहां पे फिजिकल ट्रेनिंग को डाइल्यूट किया जा सकता है, किस हद तक firing, endurance training, field craft और लिविंग ऑफ the land के पैरामीटर्स को डाइल्यूट किया जा सकता है। क्योंकि एक लिमिट से ज्यादा अगर आप ट्रेनिंग के फ्रेमवर्क को डाइल्यूट करोगे तो इससे तो हमारी डिफेंस फोर्सेस कमजोर हो जाएंगी ना। Battle worthiness is very important for the armed forces, उनको डाइल्यूट नहीं किया जा सकता। तो इसके लिए वुमेन ट्रेनिंग किस प्रकार से होगी उसके ऊपर भी यहाँ पे डिफेंस मिनिस्ट्री बातचीत करेगी।
तो इन सब चीजों को लेके साफ साफ हमारी सरकार ने और डिफेंस मिनिस्ट्री ने सुप्रीम कोर्ट को बोल दिया कि देखो साहब, मई 2022 में जो आपका नोटिफिकेशन आएगा एनडीए का, उसमें वुमेन्स अलाउड होंगी, तब तक हमें समय दे दीजिए, हम यहाँ पे चीजों को ईजाद कर रहे हैं कि हाँ भाई कैसे हम इन सब चीजों को इंप्लीमेंट करें। अभी के लिए जो एग्जाम हो रहा है उसको होने दो, मोस्ट प्रॉब्ली सुप्रीम कोर्ट इस पे अप्रूवल दे ही देगा। 18 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ने इंटरिम ऑर्डर इशू किया था और बोला था कि वुमेन कैंडिडेट्स एनडीए का एग्जाम ले सकते हैं। ओके, तो अभी के लिए फॉर, फॉर एग्जाम्पल आप कह सकते हो कि ठीक है एनडीए में वुमेन की एंट्री अलाउड हो गई है, किस हद तक कितनी अलाउड होगी वो आगे आने वाले समय पता चलेगा। अगले साल तक का टाइम मांगा है यहाँ पे किसने, केंद्र सरकार ने और डिफेंस मिनिस्ट्री ने, कि भाई हम प्रोसेस को डिवाइस कर रहे हैं कि वुमेन का इंटेक कितना होगा, कैसे इनकी ट्रेनिंग होगी वगैरह वगैरह। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं no link between AUKUS and Quad government. देखिए आपको पता होना चाहिए कि हमारे honourable prime minister Narendra Modi ji US president Joe Biden से मिलेंगे और जो क्वाड का समिट होगा उसको भी अटेम्प्ट करेंगे यूएसए में। इस क्वाड के समिट में ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर स्कॉट मॉरिसन भी होंगे, जापान के प्राइम मिनिस्टर योशिहिडे सुगा भी होंगे। ठीक है भाई, लेकिन भारत की सरकार की तरफ से एक प्रॉपर क्लैरिफिकेशन चला गया है कि क्वाड का ऑकस के साथ कोई लेना देना नहीं है। अभी यूएस में जब मीटिंग होगी ना तो उस समय पे क्वाड के भी मेंबर्स होंगे, प्लस ये जो यूके, ऑस्ट्रेलिया और यूएस का ग्रुप बना है इसके भी मेंबर्स होंगे। तो कुछ लोग शायद ये बोलने लगे थे कि इंडिया भी इस ऑकस को ज्वाइन कर लेगा आगे आने वाले समय में। इंडिया ने स्ट्रेट फॉरवर्ड ये बोल दिया है कि क्वाड और ऑकस का कोई लेना देना नहीं है। Quad is a separate thing and AUKUS is basically a separate thing. ये किसने बोला? ये फॉरेन सेक्रेटरी हर्ष श्रृंगला साहब ने बोला। ठीक है, फिर क्वाड की मीटिंग में बातचीत क्या होगी? तो भाई pandemic, new and emerging technologies, climate change, infrastructure, maritime security, education, humanitarian assistance, ये सब चीजों की बात होगी। साफ साफ देखिए ऑकस एक सिक्योरिटी अलायंस है, एक प्रकार से कह सकते हो मिलिट्री पैक्ट है, जिसके चलते ऑस्ट्रेलिया के लिए न्यूक्लियर सबमरीन्स बनाई जाएंगी। लेकिन क्वाड एक मिलिट्री पैक्ट नहीं है, काफी कुछ इसमें मिलिट्री पैक्ट जैसा है, but it is strictly not a military pact. इसलिए ऑकस से अपने आप को स्ट्रेट फॉरवर्डली अलग कर दिया है किसने? भारत सरकार ने। भारत सरकार ने बोला है कि भाई देखिए ये जो क्वाड है, ये क्वाड एक open and transparent Indo Pacific के विजन को लेके चलता है, इसको एक इंक्लूसिव रीजन बनाना चाहता है और ये सब चीजें मालाबार जो नेवल एक्सरसाइजेज हैं उसमें भी नजर आती है। लेकिन ऑकस एक सिक्योरिटी पैक्ट है, तो ऑकस सिक्योरिटी पैक्ट से अभी के लिए इंडिया अलग हो गया है। मोस्ट प्रॉब्ली इसका एक रीजन ये भी है कि शायद इंडिया और फ्रांस के बीच में एक एडवांस लेवल की डिफेंस पैक्ट की बातचीत चल रही है। हो सकता है कि कल की डेट में इंडिया और फ्रांस मिलके मेजर स्केल पे सबमरीन्स बनाए, न्यूक्लियर पावर सबमरीन्स। हालांकि इसके बारे में भी ज्यादा कुछ नहीं बोलना चाहिए, जब तक फॉर्मल अनाउंसमेंट नहीं हो जाता तब तक ऐसा कुछ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि अभी भी यूएस फ्रांस की बातचीत हो रही होगी, इंडिया फ्रांस की बातचीत हो रही है। किस हद तक फ्रांस यहाँ पे इन्वॉल्व होके इंडिया को मदद करेगा हाई टेक मरीन सबमरीन्स बनाने में, ये देखने वाली बात है। क्योंकि देखिए फ्रांस और इंडिया इन्वॉल्व होंगे तो मिलके सबमरीन्स बनाएंगे और इस प्रकार के डिसीजंस बहुत मदद करते हैं, क्योंकि मिलके सबमरीन्स बनाने में इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी पहुंचेगी इंडिया के पास। और नेक्स्ट स्केल वॉरफेयर में कमिंग एज वॉरफेयर में न्यूक्लियर पावर सबमरीन्स एक बहुत मेजर रोल प्ले करने वाली है। नेक्स्ट बात करते हैं Trudeau party secures victory in Canada. देखिए, हुआ यह कि जस्टिन ट्रूडो साहब ने दो साल पहले इलेक्शंस बुला लिए। इलेक्शंस ड्यू थे 2023 में, बट जस्टिन ट्रूडो साहब ने 2021 में करवा लिए। जस्टिन ट्रूडो साहब को लगा था कि वो इन इलेक्शंस को कंफर्टेबली जीत जाएँगे। हाउस ऑफ कॉमन्स में अपनी मेजॉरिटी सरकार बनाने के लिए उनको 170 सीटों की जरूरत थी, लेकिन उनको केवल एक सौ अट्ठावन सीटें ही मिल पाई हैं। तो वो कॉलिशन में 12 और सीटों को लेकर अपनी मेजॉरिटी को यहाँ पे बनाएँगे। तो जस्टिन ट्रूडो साहब पूरी मेजॉरिटी यहाँ पे नहीं ले पाए। ओवरऑल जैसा उन्होंने पहले परफॉर्म किया था ऑलमोस्ट वैसा ही परफॉर्म किया। उनकी जो लिबरल पार्टी है ये 158 सीटें जीती है। अगर सेकंड पे बात की जाए तो जो कंजर्वेटिव पार्टी है ये 119 सीटें जीती है। जो लेफ्टिस्ट न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी है इसने 25 सीटें जीती हैं। जो ब्लॉक क्यूबोकोसिस है इसने 34 सीटें जीती हैं। तो इस प्रकार से चीजें यहाँ पे निकल के आई हैं। एक और यहाँ पे एक चीज निकल के आई थी जो लिखी नहीं है भाई, 18 इंडो कैनेडियंस यहाँ पे इलेक्ट हुए, जो सिख कम्युनिटी के लोग हैं मेजरली 18 लोग यहाँ पे अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी से हाउस ऑफ कॉमन्स में इलेक्ट हुए। तो डेफिनेटली जो पंजाबीज हैं वो भाई यहाँ पे तरखाट मचा रहे हैं, वो यहाँ पे धूम मचा रहे हैं, जो कि कनाडा में बेस्ड पंजाबीज हैं, इंडियन ओरिजिन के हैं। बट मैं आपको ये बता दूँ कि बहुत ज्यादा इंडियननेस वाली बात उनके अंदर नहीं है, ये बात याद रखिएगा। खासकर जो कनाडा में बहुत लंबे समय से सिख जाके बसे हुए हैं उनके अंदर बहुत ज्यादा इंडियननेस की फीलिंग नहीं है। कहीं ना कहीं बब्बर खालसा वाले इशू को भी उनमें से बहुत सारे लोगों ने सपोर्ट किया है। तो ठीक है, डेफिनेटली इंडो कैनेडियंस यहाँ पे तरखाट मचा रहे हैं, मतलब बूम कर रहे हैं, लेकिन बहुत ज्यादा प्रो इंडियन उनको मत समझिएगा। और नेक्स्ट बात करते हैं Russia begins Litvinenko murder, Russia behind Litvinenko murder right calls rules. देखिए हुआ यह था, लंदन में एक पर्टिकुलर पर्सन थे जिनका नाम था अलेक्जेंडर लिटविनेंको, मैं अलेक्जेंडर बोलता हूं, ये फॉर्मर रशियन स्पाई थे। 2006 में इनकी मृत्यु हो गई। एक्चुअली लंदन में इन्होंने चाय पी और चाय में शायद रेडियो एक्टिव मटेरियल था तो ये मर गए। केजीबी जो कि स्पाई एजेंसी है रशिया की, उसके लिए इन्होंने काम किया था। ओके, और बाद में जो केजीबी के बाद, केजीबी एक्चुअली सोवियत की एजेंसी थी और सोवियत के बाद आई एफएसबी। फिर क्या हुआ कि लिटवेंको ने इसको छोड़ दिया 2000 में। 2000 में लिटवेंको रशिया छोड़ के लंदन भाग गए और यूके में जाके रहने लगे। और यूके में रह के लिटवेंको ने जो रशिया की सरकार थी उसके करप्शन को एक्सपोज करना शुरू कर दिया और रशियन इंटेलिजेंस सर्विसेज जिस प्रकार का ऑर्गेनाइज्ड क्राइम करती थी उसको एक्सपोज करना शुरू कर दिया। चूँकि इन्होंने रशियन इन्वेस्टिगेशन एजेंसी में काम किया था तो इनको पता था कि रशियन इन्वेस्टिगेशन एजेंसी कैसे काम करती है। तो शायद यहाँ पे रशियन इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इनसे नाराज थी, इसलिए यहाँ पे इनकी पॉइजनिंग कर दी गई। नवंबर 1 2006 को इन्होंने चाय पी दो रशियन मेंस के साथ लंदन के होटल में, और उसके बाद इनकी एकदम से हालत खराब हो गई। ये हॉस्पिटल पहुँचे और हॉस्पिटल में ये मर गए। बाद में पता चला कि इनकी चाय में रेडियो एक्टिव पोलोनियम 210 मिला हुआ था। ब्रिटिश इंक्वायरी ने 2016 में बोला है कि इसको रशिया के दो एजेंट्स ने मारा है। एक का नाम था एंड्रे लुगोवोय और एक का नाम था दिमित्री कोवतुन। इन्होंने मारा है लिटिवेंको ने, और ऐसा बोला जा रहा है कि इस ऑपरेशन को अप्रूवल दिया होगा प्रोबेबली व्लादिमीर पुतिन ने। तो ये बात लंदन ने बोली थी। इस बात के ऊपर हामी भर दी है European courts of human rights ने। European courts of human rights ने बोला कि जी हाँ, ऑफिशियली ये दो लोग इन्वॉल्व थे इस मर्डर में और रशियन इंटेलिजेंस ने ही ये मर्डर करवाया। इनफैक्ट ये जो अलेक्जेंडर थे, अलेक्जेंडर लिटिवेंको, इनकी विडो मरीना ही स्ट्रैसबर्ग स्ट्रैसबर्ग बेस्ड जो कोर्ट है European court of human rights, वहाँ पे इनका केस लेके गई थी। तो भाई बात यह है कि रशिया के ऊपर बहुत सारे स्पाइस को मारने का चार्ज अक्सर का लगता रहता है। अब यहाँ पे कुछ प्यूनिटिव डैमेजेस भी मांगे थे अलेक्जेंडर की वाइफ ने। तो प्यूनिटिव डैमेजेस के लिए तो मना कर दिया European courts of human rights ने, but European courts of human rights ने रशिया को ऑर्डर किया है कि आप एक लाख यूरो इन डैमेजेस दीजिए मिस मरीना को, जो कि वाइफ है अलेक्जेंडर लिटिवेंको की, और 22,500 यूरो दीजिए कॉस्ट के लिए। तो ये सब बातें हैं। अब हाँ, वो अलग बात है भाई कि रशिया माने कि ना माने। जो रशिया क्रेमलिन स्पोक्समैन है दिमित्री पेस्कोव, इन्होंने कोर्ट के जजमेंट को सीधे सीधे साइड बोल दिया है। उन्होंने क्या बोला, we are not ready to take such rulings on board, मतलब हम इस रूलिंग को मानते ही नहीं। वो वैसे भी नहीं मानने वाले थे, ये बात तो बिल्कुल क्लियर थी। तो ये आज का था करंट अफेयर्स डिस्कशन दोस्तों। I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला हो। वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा। ज्वाइन बटन दबा दीजिए अगर दबा सके तो। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। I hope आपको इस प्रकार की वीडियो पसंद आ रही है, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें। Have a great day, good bye.